दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से Trade Guru चैनल में। आइए जानते हैं सोमवार यानी कि उनतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को nifty कहां पर कामकाज कर सकती है। दोस्तों यदि सोमवार को मार्केट गैप अप ओपन होता है और ऊपर की ओर इक्कीस हज़ार चार सौ के लेवल को ब्रेक करता है तो ऊपर की ओर हमारा पहला टारगेट रहेगा इक्कीस हज़ार चार सौ अस्सी और दूसरा टारगेट रहेगा इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास। गैप अप की कंडीशन में ऊपर की ओर हमारा लास्ट टारगेट रहेगा इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास। यदि मार्केट गैप अप ओपन होते हुए नीचे की ओर इक्कीस हज़ार तीन सौ पचास के लेवल को ब्रेक करता है तो नीचे की ओर हमारा पहला टारगेट रहेगा इक्कीस हज़ार दो सौ अस्सी और दूसरा टारगेट रहेगा इक्कीस हज़ार दो सौ पचास। नीचे की ओर गैप अप की कंडीशन में लास्ट टारगेट हमारा रहेगा इक्कीस हज़ार दो सौ पचास तक। दोस्तों ये तो हो गई गैप अप ओपन होने की कंडीशन में। अब यदि मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो क्या हो सकता है? यदि nifty गैप डाउन ओपन होता है और ऊपर की ओर इक्कीस हज़ार तीन सौ अस्सी के लेवल को ब्रेक करता है तो ऊपर की ओर हमारा पहला टारगेट रहेगा इक्कीस हज़ार चार सौ पचास और दूसरा टारगेट रहेगा इक्कीस हज़ार चार सौ नब्बे। यानी कि गैप डाउन की कंडीशन में हमारा ऊपर की ओर लास्ट टारगेट इक्कीस हज़ार चार सौ नब्बे तक रहेगा। यदि मार्केट गैप डाउन होने के बाद नीचे की ओर इक्कीस हज़ार तीन सौ चालीस के लेवल को ब्रेक करता है तो नीचे की ओर हमारा पहला टारगेट रहेगा इक्कीस हज़ार दो सौ सत्तर और दूसरा टारगेट रहेगा इक्कीस हज़ार एक सौ अस्सी। यानी कि नीचे की ओर इक्कीस हज़ार एक सौ अस्सी तक लास्ट टारगेट रहेगा। ये हो गया गैप डाउन की कंडीशन में। तो दोस्तों आप जान ही गए होंगे कि मंडे के दिन nifty में आपको किस लेवल पर ट्रेड करना है। यदि आप हमारे फ्री WhatsApp चैनल और फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से आप हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां पर हम मार्केट टाइम में लाइव ट्रेडिंग संबंधी पोस्ट भी करते रहते हैं। Thanks for watching Trade Guru.